नमस्कार मित्रों, अगली क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करते हैं। हमारा कारक प्रकरण चल रहा है। इससे पहले की जो हमने वीडियो अपलोड की है उन क्लास को आप जरूर देखना, क्योंकि सारी क्लास देखने से ही हमें अच्छे से टॉपिक समझ में आता है। आज का हमारा टॉपिक रहेगा दोस्तों पंचमी विभक्ति। तो आज का टॉपिक डालेंगे आप पंचमी विभक्ति। लिखिए, देखिए पंचमी विभक्ति हमारा आज का टॉपिक रहेगा बच्चों। एकदम आसान तरीका से मैं समझा दूंगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और यदि हम कारक की बात करें तो कौन सा होगा बच्चों बताइए? अपादान कारक। अपादान, अपादान कारक। आप लोग बताइए अपादान क्या होता है? हमने आपको जब चिन्ह बताए थे तो उसमें बताया था कि अपादान का क्या चिन्ह होता है, बताइए आप। अपादान से अलग होना, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग होना, यानी अलग होने के अर्थ में कौन सा कारक होता है बच्चों? अपादान। ठीक है, अपादान कारक होता है हमारा। और विभक्ति की बात करें तो विभक्ति होती है पंचमी, यानी जहां पर अपादान कारक होगा, ठीक है, वहां पर पंचमी विभक्ति होती है। यही हमारा नियम है। तो हम इसमें सबसे पहले अपादान समझेंगे कि भाई अपादान क्या है। अपादान जब समझ जाओगे तो उस अपादान में हम कौन सी विभक्ति कर देंगे? पंचमी। ठीक है, पंचमी का रूप आपको आना चाहिए। जैसे राम की हम बात करें तो राम में पंचमी बनाते हैं तो क्या बनता है? रामात। क्या बनता है? रामात। इस तरह से आपको ध्यान रखना है। ठीक है बच्चों, तो अब हम सबसे पहला सूत्र जानेंगे, अपादान संज्ञा करने वाला, मतलब अपादान क्या होता है ये सीखेंगे सबसे पहले। तो चलिए पहला सूत्र समझते हैं बच्चों। ये देखिए हमारा पहला सूत्र है, लिखें सूत्र, ध्रुवम पाए अपादानम। ये हमारा पहला सूत्र है बच्चों, ध्रुवम पाए अपादानम, ध्रुवम पाए पादानम। देखिए पहला सूत्र है। इस सूत्र के अंदर देखो एक तो अपादान नाम आ रहा है, एक अपाए और एक ध्रुवम, ये तीन नाम आपके सामने दिखाई दे रहे होंगे। तो एक तो है यहां पर ध्रुवम, एक आ रहा है इसमें अपाए या अपाय, और एक है आपका अपादान। ठीक है, तो यहां पर जो ध्रुव है, इस ध्रुव का मतलब होता है बच्चों अवधिभूत या स्थिर। यहां पर आप स्थिर समझ सकते हैं, स्थिर। और अपाय का मतलब होता है बच्चों विभाग या विश्लेष।
ठीक है, अब इस सूत्र का जो अर्थ होगा वो समझिए आप। ये कह रहे हैं कि जैसे मान लो मैं अभी एकदम सीधी सादी भाषा में आपको समझाता हूं कि भाई अपादान क्या होता है, ठीक है ना। मान लो कोई भी हमारा स्थिर मतलब पदार्थ है या स्थिर वस्तु है कोई भी, ठीक है, उस स्थिर वस्तु या पदार्थ या स्थान से जब कुछ अलग होता है, किसी चीज का विभाग होता है, कोई चीज जब उससे अलग होती है तो जिससे अलग हो रही है उसको हम अपादान कहेंगे। ठीक है बच्चों, और अपादान में हमेशा पंचमी विभक्ति होती है। मैं दूसरा उदाहरण समझाता हूं। जैसे बच्चों मेरे हाथ में ये क्या है, पेन है, ठीक है, कलम है ऐसे मान लो। अब ये कलम मेरे हाथ पर रखी हुई है, कहां रखी हुई है? मेरे हाथ पर, ठीक है। अब ये मेरे हाथ से गिर रही है, यानी कि ये मैंने हाथ से गिरा दिया, ऐसे पेन मेरे हाथ से गिर गया, ठीक है। तो हाथ जो था मेरा, ये हमारा ध्रुव है, क्या है? ध्रुव है। इस हाथ से हमारा जो पेन था वो अलग हो गया बच्चों, ध्यान देना अच्छे से। तो जिस जगह से, जिस पदार्थ से, जिस वस्तु से या जिस भी किसी भी चीज से कोई चीज जब अलग होती है तो हमारे हाथ से पेन अलग हुआ, तो ये जो हाथ है हमारा ये अपादान कहलाएगा। क्या कहलाएगा बच्चों? अपादान। इसमें हम पंचमी विभक्ति कर देंगे, बस इतना सा आपको समझना है, इसी को हम अपादान कहेंगे। यही इस सूत्र में बताया है, ठीक है। ये तो मैंने आपको एक मोटा तरीका बता दिया जिससे आराम से समझ में आ सकता है। अब सूत्र की भाषा में मैं आपको अर्थ समझाता हूं, यहां लिख देता हूं, आप सब नोट कर लेंगे। लिखिए बच्चों, आराम से आप नोट कर सकते हैं। लिखो, दूर या विभाग होने की क्रिया में जो ध्रुव, ध्रुव का मतलब क्या बताया मैंने अभी? स्थिर, ठीक है, या अवधिभूत, ठीक है। दूर या विभाग होने की क्रिया में जो ध्रुव या हम कह सकते हैं स्थिर या अवधिभूत, ठीक है, हो, अर्थात, अर्थात जहां से विभाग या दूरीकरण हो, ठीक है, उसकी अपादान संज्ञा होती है। ये बच्चों आप नोट कर सकते हैं आपकी काफी में। देखिए यहां पर मैंने सारी बात लिख दी है, ये हमारे सूत्र का अर्थ हो जाता है। लिखा है कि दूर या विभाग होने की क्रिया में, ठीक है, जो ध्रुव हो, ठीक है, जो ध्रुव है अर्थात जहां से विभाग या दूरीकरण हो रहा है उसकी अपादान संज्ञा होती है। ये इस सूत्र का अर्थ है। मैंने आपको एग्जाम्पल देके समझा दिया था कि मेरे हाथ से पेन नीचे गिर गया, ठीक है, तो हाथ जो है वो क्या कहलाएगा, अपादान कहलाएगा। सीधी सीधी बात ये समझिए आप। जैसे मान लो कोई पेड़ है और पेड़ से पत्ता गिर रहा है, क्या गिर रहा है, पत्ता। तो पेड़ से पत्ता गिरता है तो किससे गिरता है, पेड़ से। तो जो पेड़ या वृक्ष है वो आपका अपादान कहलाएगा बच्चों। क्या कहलाएगा, अपादान। बस। और अपादान में हम पंचमी विभक्ति करते हैं, ये बात आपको समझनी है, ठीक है। इसके लिए भी हमारा एक सूत्र है, उसको भी आप लिख सकते हैं, ठीक। अब देखिए एक बात और आपको यहां पर बताना आ, मतलब जरूरी है। जैसे हमने अपादान की बात करी तो अपादान जो है बच्चों दो प्रकार का होता है, ये भी आप थोड़ा सा आ, मतलब जानकारी के लिए ध्यान रख सकते हैं। अपादान जो होता है वो दो प्रकार का होता है, मैं यहां पर लिख देता हूं। देखिए अपादान के दो प्रकार हैं बच्चों, एक तो है आपका चल और एक है अचल। मतलब एक तो चल अपादान है और एक आपका अचल अपादान है। चल और अचल ये दो प्रकार के अपादान होते हैं बच्चों। कैसे होते हैं एग्जाम्पल दे के समझाता हूं आपको, ठीक है। चल तो वो होता है जो चलायमान होता है, चलता हुआ। जैसे एक उदाहरण से समझिए इसको, दौड़ते हुए घोड़े से सैनिक गिरता है। अब बताइए यहां पर किससे अलग हो रहा है सैनिक, घोड़े से, ठीक है। तो घोड़ा यहां पर अपादान है, घोड़ा क्या है, अपादान। लेकिन ये चलता हुआ है, दौड़ता हुआ घोड़ा है, तो वो जो अपादान है हमारा वो एक जगह स्थिर नहीं है, वो चल रहा है, तो ये चल हो गया हमारा, चलता हुआ। जैसे बस जा रही है, जाती हुई बस में से कोई व्यक्ति टपक जाता है, मान लो कोई सामान टपक जाता है, गिर जाता है, तो बस जाती हुई है, इसका मतलब वस्तु जो है वो अपादान है, लेकिन कैसा अपादान है? चल अपादान है। तो ये तो हो गया चल अपादान। दूसरा है अचल अपादान। अचल अपादान जो नहीं चलता है, जैसे कि हमने उदाहरण दिया अभी, पेड़ से पत्ता गिरता है, पेड़ से पत्ता गिरता है। अब पेड़ ये तो है नहीं कि भाई चल रहा हो, आज यहां था तो कल दूसरी जगह मिलेगा, ऐसा तो है नहीं, ठीक है। वो आपका ध्रुव है, स्थिर है, उसी जगह पर है वो, उससे कोई चीज अलग हो रही है, फल अलग हो रहा है, पत्ता अलग हो रहा है, इस तरह से। तो चल और अचल दो प्रकार के अपादान हो जाते हैं हमारे, ठीक है बच्चों। तो अब तक आपने सीख लिया कि भाई अपादान क्या होता है, ठीक है ना। तो ध्रुवम पाए अपादानम ये हमारा सूत्र है, इसका मैंने अर्थ आपको बता दिया है। सीधी सीधी बात आपको ये समझनी है, जब कोई चीज किसी भी जगह या स्थान विशेष से या कहीं से भी अलग होती हो, तो जहां से अलग होती है कोई चीज वो अपादान कहलाएगा, जहां से अलग होती है, ठीक है ना, उसमें आप पंचमी विभक्ति लगा देंगे। जैसे मान लो आप स्कूल में पढ़ने जाते हैं, फिर स्कूल की छुट्टी हो जाती है, छुट्टी होने के बाद में सारे बच्चे स्कूल से घर चले जाते हैं, तो स्कूल से बच्चे घर जाते हैं, तो यहाँ पर स्कूल से अलग हो रहे हैं बच्चे, तो ऐसी स्थिति में भी अपादान हम करेंगे, ठीक है ना। जैसे मान लो किसी के खेत में गाय घुस जाती है और उनको ला रहे हैं, यानी खेत से पशुओं को लाता है, निकालता है, तो वहां से अलग तो हो रहे हैं ना, खेत से पशु अलग हो रहे हैं, तो वहां भी हम क्या करेंगे, अपादान कर देंगे। ऐसे आपको समझना है बच्चों, ठीक है। अब इसमें एक सूत्र और है हमारा, अपादान जो होता है उसमें पंचमी विभक्ति होती है, तो उसके लिए एक सूत्र है, मैं यहीं लिख देता हूं, उसमें कोई खास बात नहीं है, इसलिए यह दो नंबर डाल के आप यहीं पर लिख लो। चलो मैं मिटाई देता हूं इसको, फिर नीचे लिख दूंगा। देखो यहां पर लिख देता हूं मैं, ये तो हमारा पहला सूत्र हो गया, ठीक है। इसके बाद में हमारा दूसरा सूत्र आप यहां पर नोट कर लें, इसमें कोई ज्यादा खास बात नहीं है। आप यहां नोट करेंगे अपादाने पंचमी, इसका मतलब है बच्चों अपादान में पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। अपादान क्या होता है ये तो हम सीख ही गए, अब जो अपादान होगा उसमें पंचमी विभक्ति लगा देंगे। अब पंचमी विभक्ति के लिए आपको शब्द रूप आने चाहिए, जैसे राम की तरह कोई भी शब्द होगा तो आप उसमें आत जोड़ देंगे, रामात बना लेंगे, ठीक है। जैसे मान लो हरि का रूप है तो हरि का राम की तरह तो चलने से रहा संभव ही नहीं है, तो इसका बनेगा हरे हे।
क्या बनेगा? हरे। चतुर्थी में हरे बनता है, पंचमी में हरे हे, हरे हे षष्ठी में, और सप्तमी में हरऊ, एक वचन की बात कर रहे हैं हम। तो ऐसे आपको रूप ध्यान रखने पड़ेंगे खुद को ही। जैसे मान लो लता है तो लता याहा, ऐसे। ये तो आपको रूप याद करने पड़ेंगे बच्चों, मैंने पहले ही कहा कि शब्द रूप याद करिए, धातु रूप याद करिए, ठीक है। अब इसके कुछ उदाहरण हम आपको बताते हैं पंचमी विभक्ति वाले। देखिए उदाहरण लिखेंगे, सबसे प्रसिद्ध उदाहरण और सबसे मोस्ट उदाहरण लिखिए। वृक्षात पत्रम पतति। इसका मतलब है बच्चों वृक्ष से पत्ता गिरता है। क्या गिरता है? पत्ता। तो यहां पर जो हमारा वृक्ष है ये क्या है? अपादान है, इसीलिए हमने इसमें कौन सी विभक्ति लगाई है? पंचमी लगाई है, ठीक है। अब यहां पर एक पत्ता गिरता है इसलिए हमने यहां पर पतति लिखा। यदि बहुत सारे पत्ते गिरते तो हम यहां पर क्या लिखते बच्चों? पतंती लिखते। क्या लिखते? पतंती। कैसे लिखते देखो, मैं यहां पर लिख करके बता देता हूं। ऐसे लिख देते, वृक्षात पत्राणि पतंती। इस तरह से हम बना सकते हैं इस वाक्य को। देखिए ये तो हमारा एक वचन वाला हो गया, ये हमारा बहुवचन वाला हो गया। यहां पर एक पत्ता गिरता है, यहां पर बहुत सारे पत्ते गिरते हैं, इसलिए हमने पत्राणि पतंती लिखा यहां पर, ठीक है। अगला उदाहरण लिखिए। अगला उदाहरण आप लिख सकते हैं इसमें वृक्षात पत्राणि हो गया। अब हम लिखते हैं चल वाला, धावते है अश्वात, धावत अश्वात पतति। अब कोई भी गिरता है, देखो दौड़ते हुए घोड़े से गिरता है। यहां पर धावत है यानी दौड़ता हुआ, अश्वात किससे गिरता है? घोड़े से। अश्व यानी घोड़ा होता है बच्चों, तो घोड़े से गिरता है, ठीक है। तो घोड़ा जो है यहां पर अपादान हो जाएगा, लेकिन कैसा है ये? दौड़ता हुआ घोड़ा, इसलिए ये चल हो जाएगा। तो यहां पर ये अपादान के वजह से पंचमी विभक्ति इसमें हो जाती है। एक उदाहरण और लिखें, क्षेत्रात् पशवः आगच्छन्ति। देखिए यहां पर लिखा है क्षेत्रात् पशवः आगच्छन्ति, मतलब खेत से पशु आते हैं। अब मान लो किसी के खेत में बहुत सारे पशु घुस गए हैं, ठीक है, पशु आ गए हैं, अब वो पशु खेत से आ रहे हैं या खेत से आते हैं, तो खेत से पशु आते हैं, तो यहां पर खेत से अलग हो रहे हैं, तो खेत यहां पर क्या हो जाएगा?
अपादान। इसलिए हम यहाँ क्या करेंगे बच्चों? पंचमी विभक्ति कर देंगे। तो हम लिख देंगे क्षेत्रात पशवः आगच्छन्ति। इस तरह से बन जाएंगे हमारे ये उदाहरण। अब ऐसे और भी आप बहुत सारे उदाहरण बना सकते हो, इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं आने वाली। ठीक है, आगे चलें। अब इसमें हम आपको जैसे हमने कितने सूत्र हो गए हमारे, दो सूत्र आपके हो चुके हैं। अब इसमें तीन सूत्र हम और बताएंगे आपको। ठीक है बच्चों, चलिए आगे देखते हैं अगला सूत्र। अब चलिए बच्चों, अगला सूत्र है हमारा, देखिए सूत्र नंबर तीन लिखेंगे आप। बहुत ही अच्छा सूत्र है, भीत्रार्थानाम। सूत्र लिखें, भीत्रार्थानाम भय हेतु। ये हमारा सूत्र है बच्चों, भीत्रार्थानाम भय हेतु। ठीक है, इसमें देखिए एक तो भी है और एक त्रा धातु है। भी यानी डरना होता है बच्चों, और त्रा का मतलब रक्षा करना होता है। आप देखिए इस सूत्र का क्या अर्थ निकलेगा वो आप समझिए। पहले तो मैं इसका बिल्कुल सीधा सिंपल अर्थ आपको समझाता हूं, उसके बाद में सूत्र के हिसाब से मैं आपको लिख दूंगा। देखो, भीत्रार्थानाम भय हेतु, यहां कह रहे हैं कि जो भी धातु है, ठीक है, यानी भय अर्थ वाली धातु एक चीज, इसके बाद में है रक्षा अर्थ वाली धातु। त्रा का मतलब यहां रक्षा करने के अर्थ में जितनी भी धातु प्रयुक्त होती हैं, उन धातु के प्रयोग होने पर जो भय का हेतु है, जिससे डर लगता है या फिर जिससे किसी को बचाया जाता है, उसकी अपादान संज्ञा होती है और उसमें पंचमी विभक्ति लगती है। ये इस सूत्र का मतलब है बच्चों। भी यानी डर लग रहा हो, ठीक है, जिससे भी डर लग रहा है तो उसमें आप क्या लगा देंगे, पंचमी लगा देंगे। जिससे भी रक्षा की जाती है उसमें पंचमी लगा देंगे। जैसे मान लो कोई बच्चा है कुत्ते से डरता है, कुत्ते से डरता है, बालक कुत्ते से डरता है, तो किससे डर रहा है? कुत्ते से, तो कुत्ते में लगा देंगे पंचमी। कुक्कुर यानी कुत्ता होता है, तो कुक्कुरात विभेति ऐसे बन जाएगा। इसके अलावा जैसे हमने कहा कि शेर से रक्षा करता है, तो रक्षा किससे करता है? शेर से, तो शेर में पंचमी लगा देंगे ऐसे। यानी जिससे रक्षा कर रहे हैं उसमें पंचमी लग जाएगी और जिससे डर लगता है उसमें पंचमी लग जाएगी। यही तो कहा जा रहा है कि भय का जो हेतु है, हेतु यानी कारण, कारण क्या है, डर का कारण क्या है। जैसे मान लो कोई अंधेरे से डरता है तो अंधकार जो है उसमें आप लगा देंगे पंचमी, क्योंकि वो भय का कारण हो गया, भय का हेतु है, वो डरने का कारण है वो, ऐसे। तो इसका अर्थ लिखो बच्चों आप, ठीक है, अर्थ लिख लो सूत्र के हिसाब से ही लिखें। भय, ठीक है, भय या त्राण, भय, भय का मतलब क्या होता है बच्चों? डरना, और त्राण यानी रक्षा करना। तो भय या त्राण अर्थक धातुओं का प्रयोग होने पर, त्राण अर्थक धातुओं का प्रयोग होने पर, भय अर्थक धातुओं का प्रयोग होने पर भय या रक्षा, भय या रक्षा के हेतुवाचक शब्द में पंचमी विभक्ति होती है। ये आपको लिखना है। अब देखो इसमें हमने जो बताया था वो ही लिखा है यहां पर। देखो, भय या त्राण अर्थक धातुओं का प्रयोग होने पर, यानी भय अर्थ वाली कोई भी धातु हो सकती है, त्राण यानी रक्षा करना, इससे संबंधित कोई भी धातु हो सकती है, इनमें से किसी का भी प्रयोग होने पर भय या रक्षा के हेतुवाचक शब्द में, यानी कि जो भय का हेतु होगा, भय का जो कारण है, यानी कि किससे डर रहा है बच्चा या कोई भी व्यक्ति किससे डर रहा है, वो हो गया एक तो उसमें पंचमी लगा देंगे। दूसरा है रक्षा, रक्षा का हेतु क्या है, यानी किससे रक्षा की जा रही है, उसमें पंचमी लगा देंगे। यही इस सूत्र का अर्थ है बच्चों, ठीक है, क्लियर है। वैसे इसमें बहुत ज्यादा कोई जटिल नहीं है। अब इसके आप उदाहरण लिखिए, उदाहरण से आप बिल्कुल आराम से समझ जाओगे। देखो उदाहरण लिखें आप, लिखो बालक है, बालक है सर्पात बिभेति। देखो यहां पर कह रहे हैं कि बालक सर्प से डरता है। अब यहां पर बच्चों सर्पात, यहां पर एक शब्द है हमारा सर्प, तो यहां पर डरने का कारण क्या है, हेतु, भय यानी डरना, तो भय का हेतु क्या है, हेतु का मतलब कारण क्या है, किस कारण से डर रहा है, तो यहां पर है सर्प। तो यहां हमने कहा कि जिससे डरता है, जो डरने का कारण है, उसी में आपको पंचमी लगानी है, तो हमने यहां पंचमी लगा दी है। ऐसे आपका वाक्य बन जाता है। तो यहां पर पंचमी क्यों हुई, पंचमी हुई आपकी इस वाले सूत्र के हिसाब से, ये हमारा नियम है, ये सूत्र है, इस सूत्र के आधार पर यहां पंचमी होगी। आगे लिखो, सैनिक है, सैनिक है चौरात, चौरात रक्षति या त्रायते। देखो यहां पर लिखा है हमने सैनिक चोर से रक्षा करता है। अब देखो कोई सैनिक है, किसी व्यक्ति की चोर से रक्षा कर रहा है, तो चोर, डाकू या फिर जो भी व्यक्ति है उससे रक्षा करता है, तो यहां पर किससे रक्षा करता है, चोर से। तो यहां हमने कहा कि जिससे भी रक्षा करेंगे ना उसमें पंचमी लगा देंगे, तो यहां पर लिख देंगे चौरात रक्षति। रक्षति के अलावा हम लिख सकते हैं त्रायते, ये आत्मनेपद में चलेगा त्रायते, ठीक है। ऐसे आप और भी बना सकते हैं, जैसे वैद्य है, वैद्य है, वैद्य या चिकित्सक है, रोगात त्रायते, ठीक है, या रक्षति कर सकते हैं आप। यहां कह रहे हैं कि जो वैद्य या चिकित्सक या डॉक्टर जो है वो रोग से बचाता है। कोई व्यक्ति बहुत गंभीर बीमार हो गया, डॉक्टर के पास चला गया, वैद्य के पास चला गया, उसने दवाई दी, ट्रीटमेंट दिया और वो सही हो गया, तब उसने कहा कि मुझे डॉक्टर ने बचा लिया है। तो यहां पर जो वैद्य है या डॉक्टर है वो रोग से बचाता है। किससे? बीमारी से या रोग से बचाता है। तो किससे बचा रहा है? रोग से। तो रोग में पंचमी लगा दीजिए बच्चों। हमने कहा कि बालक शेर से डरता है, तो यहां पर डरने का कारण शेर है, तो सिंघात हो जाएगा, तो सिंह में लगा दो पंचमी, सिंघात बिभेति। ऐसे वाक्य बना सकते हो आप, बहुत सारे वाक्य बना सकते हो ऐसे। ये हमारा नियम है, ये नियम आपको याद होना चाहिए, ये नियम आपको समझ में आना चाहिए कि भाई पंचमी का क्या नियम है। भीत्रार्था नाम भय हेतु, भय अर्थ वाली धातु या फिर रक्षा अर्थ वाली धातुओं का प्रयोग होने पर जो भय का कारण है और जिससे रक्षा की जा रही है उसमें आपको पंचमी विभक्ति लगानी है। यही इसमें समझना है बच्चों। क्लियर है? इसमें आपको और कोई ज्यादा कठिन वाली बात है नहीं इसमें। ठीक है, समझ गए? आगे चलें, चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए बच्चों, अगला सूत्र है हमारा, लिखेंगे आप सूत्र लिखें, चौथे नंबर का हमारा सूत्र है, चार नंबर पे। तो ये हमारा चौथा नंबर का सूत्र लिखेंगे, जनी कर्तुहु लिखो, जनी कर्तुहु प्रकृति ही, जनी कर्तुहु प्रकृति ही, ये हमारा सूत्र है। ठीक है बच्चों, लिखें जनी कर्तुहु प्रकृति ही, ये हमारा क्या है, सूत्र है। आप देखो यहां पर कह रहे हैं जनी यानी जन धातु है, एक तो जन धातु, जन यानी क्या होता है, उत्पन्न होना। ठीक है, उत्पन्न होना। जनी कर्तुहु प्रकृति, प्रकृति यानी उसका जो प्रकृति है, उसकी जो मूल है, उसकी बात है यहां पर। इसका अर्थ क्या है, अर्थ लिख लो आप, अर्थ से सब समझ में आ जाएगा। लिखो जन्म लेने की क्रिया में, लिखें इसका अर्थ, सीधा सीधा अर्थ लिखा रहा हूं मैं। जन्म लेने या उत्पन्न होने की क्रिया में, जन्म लेने की क्रिया में जो मूल प्रकृति, मूल प्रकृति का मतलब यहां लिख सकते हैं आप कारण है। जन्म लेने की क्रिया में जो मूल प्रकृति या कारण है, उसकी उसकी क्या होती है? अपादान संज्ञा होती है। उसकी अपादान संज्ञा होती है। देखो, ये हमने लिखा है कि जन्म लेने की क्रिया में जो मूल प्रकृति है उसकी अपादान संज्ञा होती है, यानी जहां से जन्म हो रहा है, जन्म का जो मूल कारण है या मूल प्रकृति है उसमें पंचमी लगाएंगे हम। ऐसे आप समझिए सीधी सीधी बात। जैसे मान लो कोई कमल है और कमल का जन्म कीचड़ से हो रहा है तो कीचड़ में पंचमी लगाएंगे। ऐसे आपको यहां समझना है बच्चों, ठीक है। अब देखो मैं एक उदाहरण लिखता हूं, उदाहरण से आप आराम से समझ जाओगे। जैसे उदाहरण है हमारा बहुत ही प्रसिद्ध है, गोमयात वृश्चिकाः, गोमयात वृश्चिकाः जायन्ते। देखो आराम से समझ में आ जाएगा। हमने आपसे कहा कि जन्म लेने की क्रिया में यहां पर जन्म लेने की क्रिया है, ठीक है, इसमें जो मूल प्रकृति है यानी जो कारण है उसकी अपादान संज्ञा होगी। हमने लिखा है कि गोमयात वृश्चिका जायन्ते। वृश्चिका का मतलब होता है बच्चों बिच्छू। बिच्छू तो जाने हैं, जानते हैं आप, देखा है। बिच्छू जायन्ते यानी उत्पन्न होते हैं, बिच्छू उत्पन्न होते हैं। अब कहां से उत्पन्न होते हैं? गोमयात। गोमयात का मतलब होता है बच्चों गोबर। क्या मतलब होता है? गोबर। इसका मतलब क्या होता है? गोबर। गोबर जानते हैं, गोबर गाय का, भैंस का, किसी का भी हो सकता है, ठीक है ना। तो यहां लिख रहे हैं कि गोबर से बिच्छू उत्पन्न होते हैं। यहां पर उत्पन्न होने या जन्म लेने की क्रिया है कि नहीं बताओ? तो जन्म लेने की क्रिया में जो मूल प्रकृति है, जो कारण है, यानी जन्म का कारण, यानी जन्म कहां से हो रहा है? गोबर से हो रहा है। तो जहां से का, जो कारण है, जो मूल प्रकृति है उसकी, जहां से जन्म हो रहा है, उसमें लगाएंगे पंचमी विभक्ति। उसकी अपादान संज्ञा होती है ना, इसीलिए तो पंचमी लगाते हैं उसमें। और उदाहरण देखो आप दूसरा, और समझ में आ जाएगा। कामात, कामात क्रोधः जायते, ये आपने श्रीमद् भगवद गीता में सुना होगा। कामात क्रोधः जायते, काम से क्रोध उत्पन्न होता है। तो क्रोध की उत्पत्ति कहां से हो रही है? क्रोध का जन्म कहां से होता है? काम से। काम, अब काम क्या है यदि आप नहीं जानते हैं तो आप पूछ सकते हैं। श्रीमद् भगवद गीता में ये श्लोक आता है और वहां पर ये पंक्ति है, कामात् क्रोधः जायते। ठीक है, ऐसे तो यहां क्रोध उत्पन्न हो रहा है। क्रोध का कारण क्या है? यहां पर काम, काम की वजह से क्रोध उत्पन्न होता है व्यक्ति को, ठीक है ना। ऐसे तो हमने यहां पंचमी लगा दी राम की तरह। आगे चलो, एक उदाहरण और देखिए आप। इसके बाद में एक उदाहरण है तंतुभ्य है, तंतुभ्य है पट है भवती, पट, पट भवती। देखो हमने लिखा है तंतुभ्य है पट भवती। पट यानी वस्त्र होता है, कपड़ा होता है, पट का मतलब, ठीक है। और तंतु यानी धागा होता है, धागा। तो धागों से या तंतुओं से पट होता है, मतलब पट का जन्म होता है, ऐसा यहां पर आपको समझना है बच्चों। जैसे कोई भी कपड़ा है, जैसे हमारा ये कपड़ा है, कोई भी वस्त्र हो सकता है, कुछ भी, ठीक है, वो बनता किससे? तंतु से। यदि उस कपड़े को आप फाड़ दोगे, बिल्कुल एकदम जर्जर स्थिति में कर दोगे, तो लास्ट में उसमें तंतु निकलेगा, तंतु। आप किसी भी कपड़े को फाड़ के देखोगे तो उसमें से लास्ट में तंतु निकलता है। तो तंतुओं से उसका निर्माण हो रहा है। तो लिखा है तंतुओं से पट होता है, मतलब पट का जन्म कहाँ से हो रहा है? तंतुओं से। जैसे गांधी जी को आपने देखा होगा चरखा चलाते हुए, ठीक है ना, तो धागा काटते थे ना वो, उससे कपड़े बनते थे, खादी के कपड़े बनते हैं। तो आप देखना बहुत सारे, कोई भी कपड़ा देख लेना, उसको फाड़ के उसमें से धागा निकलेगा एक पतला सा बारीक सा, वो ही है उसका मेन कारण, उसी से उसका निर्माण हो रहा है। तो ऐसे करके ये हमारा सूत्र हो जाता है बच्चों, जनी कर्तुः प्रकृति ही। ऐसे आप और भी उदाहरण बना सकते हो, ये केवल हमें समझना है बस। जनी कर्तु प्रकृति जो है, इससे कौन सी विभक्ति होती है? पंचमी विभक्ति होती है। मान लो आ गया तंतुभ्य पटा भवति इत्यत्र का विभक्ति, तो यहाँ पंचमी विभक्ति हो रही है। कामात् क्रोधा जायते इत्यत्र कारक कौन सा है, तो आप बताएंगे अपादान कारक है। यहाँ पर किस सूत्र के हिसाब से है, ये हमारा नियम है। ऐसे किसी भी तरह से कोई भी सवाल आएगा तो आपका गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमने हर इसमें छोटी से छोटी बात, बड़ी से बड़ी बात, जो भी इंपॉर्टेंट है वो सब मैंने यहाँ बताई आपको। चलिए दोस्तों, एक सूत्र और सीखेंगे इसमें, ठीक है ना। उसके बाद में आज की क्लास हमारी ये पूरी हो जाएगी। चलो उसको भी देख लेते हैं यार। चलिए बच्चों, अगला हमारा सूत्र है, या फिर यूं कहें कि आज की जो हमारी क्लास है इसका लास्ट सूत्र रहेगा हमारा। तो आप डालेंगे पांच नंबर सूत्र, लिखेंगे भुव है प्रभव है, ये हमारा सूत्र है। इस सूत्र का आप साथ में ही अर्थ लिख लें, उसके बाद में मैं इसको समझाऊंगा एग्जाम्पल दे करके। आप नीचे अर्थ लिखें, इसका अर्थ लिखें प्रकाशित होने के अर्थ में, प्रकाशित होने के अर्थ में नदी आदि के, नदी आदि के उत्पत्ति स्थल में, उत्पत्ति स्थल में पंचमी विभक्ति होती है। ये आप सीधा सीधा लिख सकते हैं। देखो हमने यहां पर बिल्कुल सीधा सिंपल अर्थ आपको लिख दिया है, प्रकाशित होने के अर्थ में। प्रकाशित का मतलब यहां पर है उत्पन्न होने से, ठीक है, प्रकाशित होना या प्रवाहित होना। प्रकाशित होने के अर्थ में नदी आदि के उत्पत्ति स्थल में, जो उत्पत्ति स्थल है उसमें पंचमी विभक्ति होती है। जैसे कोई भी नदी आदि है, उसका जो उत्पत्ति स्थल है, जहां से वो निकल रही है नदी, उसमें पंचमी लगानी है। बस यही हमारा सूत्र बता रहा है, भुवः प्रभव है। जैसे इसका सबसे मोस्ट उदाहरण और प्रसिद्ध उदाहरण है, लिखो हिमालयात, हिमालयात क्या निकलती है? गंगा। हिमालयात गंगा प्रभवती, हिमालयात गंगा प्रभवती। अब देखो यहां पर हमने लिखा हिमालय से गंगा प्रवाहित होती है या निकलती है। देखो तो गंगा प्रवाहित होती है या उत्पन्न होती है या निकलती है या उत्पत्ति होती है, कहां से? हिमालय से। हमने कहा कि जो उत्पत्ति स्थल रहेगा नदी आदि का, जहां से उसका जन्म हो रहा है, जहां से उसकी उत्पत्ति हो रही है, जहां से वो निकल रही है, ठीक है, उसमें पंचमी लगाएंगे आप। ये सीधी सीधी बात समझो आप। जैसे हमने लिखा कि गंगा हिमालय से निकलती है, तो हिमालय में हमारा क्या होगा? उत्पत्ति स्थल हो गया, पंचमी लगा दीजिए बस। ऐसे आप कोई भी नदी है, आपने जीके में बहुत सारी नदी पढ़ी होंगी, उनका उत्पत्ति स्थल भी आपको पता होगा, तो उस उत्पत्ति स्थल में पंचमी विभक्ति लगा दीजिए बस। जैसे एक उदाहरण और आपको लिखा देता हूं मैं, विराट नगरात, विराट नगरात, विराट नगर से कौन सी नदी निकलती है? बाणगंगा, बाणगंगा प्रभवती। यानी जो विराट नगर है उस विराट नगर से बाणगंगा प्रवाहित होती है, मतलब उत्पत्ति होती है। बाणगंगा नदी कहाँ से निकलती है? विराट नगर से। और गंगा नदी कहाँ से निकलती है? हिमालय से। तो इनका जो निकलने का स्थल है, उत्पत्ति जो स्थल है इनका, उसमें पंचमी विभक्ति होती है बच्चों। यही आपको समझना है।
ठीक है, इस तरह से बच्चों आप ये हमारा जो अपादान कारक था यानी कि पंचमी विभक्ति जो थी, इससे रिलेटेड हमारा जो चैप्टर था वो पूरा हो जाता है। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से समझ में आया होगा। हमने इसमें दोस्तों आपको पांच सूत्र बताए थे। कितने बताए थे? पांच सूत्र। आप पांचों सूत्रों को आराम से रिवीजन करें, देखें, उनको सुनें, ठीक है, आराम से समझ में आ जाएंगे। सबसे पहले बच्चों हमने सूत्र बताया था ध्रुवम पाए अपादानम, ठीक है, उसमें ये बताया कि वही अपादान संज्ञा किसकी होती है, अपादान किसे कहते हैं। उसके बाद में दूसरा हमने सूत्र आपको बताया था अपादाने पंचमी, यानी अपादान में पंचमी विभक्ति होती है। इसके बाद में तीसरा सूत्र हमने बताया था भीत्रार्थानाम भय हेतु, भय अर्थक और त्राण, त्राण या रक्षा अर्थक जो धातु हैं, ठीक है, उनमें जो भय का हेतु है या जिससे रक्षा की जाती है उसमें हम क्या करते हैं, पंचमी विभक्ति लगाते हैं। इसके बाद में हमने जस्ट अभी अभी इससे पहले बताया था जनिक कर्तु प्रकृति ही, ठीक है, जैसे गोबर से बिच्छू उत्पन्न होते हैं, ये मैंने बताया था। उसके बाद में ये वाला सूत्र है हमारा पांचवा और लास्ट, भुवः प्रभवः, ठीक है, हिमालय से गंगा निकलती है। ऐसे इसमें उदाहरण याद रखना है। इनका जो अर्थ मैंने समझाया है वो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रटना नहीं है, समझना है, इसीलिए मैं आपको एग्जाम्पल दे करके अच्छे से समझाता हूँ, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप अच्छे से सुन रहे होंगे, अच्छे से देख रहे होंगे। यदि आपने अच्छे से देखा है, सुना है तो सबके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। आपको वीडियो कैसा लगा इसके बारे में ज़रूर कमेंट करें और चैनल से अब तक नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, अगली क्लास में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय तु भारतम, जय तु संस्कृतम।